Hello Friends, Welcome to JS Analysis Center तो डेली करेंट अफिर के सतर में आज हम डिसकस करेंगे 26 मार्च का करेंट अफिर करेंट अफिर के साथ साथ जीतने भी इंपोर्टेंट एक्साफेक्ट होंगे सारे कोई डिसकस करेंगे साथ ही इसका PDF इस वीडियो के डिसक्रेप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं तो वीडियो का अंतक देखिए, अंत में आप सभी से दो पराशन पुछूँँगा उसका अंसार आपको नीचे कमेंट में लिखना है तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कोशन है 24 मार्च 2022 को असंव राइफल्स का कौन सा अस्थापने दिवस्ट मनाई गया तो असंव राइफल्स ये भारत का पैरा मिलेटरी फोर्स से अर्ध सेनिक बल है हाली में इसका 187 अस्थापने दिवस्ट मनाई गया तो ओप्शन ये सही उत्तर है असंव राइफल्स जो है ये भारते सेना का सबसे पुराना अर्ध सेनिक बल है भारत में और भी बहुत सारे अर्ध सेनिक बल है जैसे कि BSF, CISF, CRPF, ITBP, SSB, इत्यादी इन सभी में सबसे पुराना अर्ध सेनिक बल असंव राइफल्स है असम राइफल्स को पुरुवत्तर भारत का प्रहरी कहा जाता है और असम राइफल्स जो है ये दोहरी नियंतरन सरचना वाला भारत का एक मात्र अर्दे सैनिक बल है इसके इलावा जितने भी अर्द सैनिक बल हैं, सारे केंद्रिये ग्रिह मंत्राले के अधिन काम करते हैं, लेकिन असम राइफल्स ये एक मात्र ऐसा अर्द सैनिक बल है, जो कि दो मंत्राले के अधिन काम करता है, केंद्रिये रक्षा मंत्राले और केंद्रिये ग्रिह मंत्राल असम राइफल्स की अस्थपना 1835 में की गए थी ब्रीटिस काल में इसका मुख्याले मेगाले की कैपिटल शीलोंग में है देखिए यहाँ पर एक बात और दियान में रखिए जितने भी अर्द सैनिक बल हैं सभी का मुख्याले नई दिल्ली में हैं लेकिन असम राइफल्स यह एक मात्र ऐसा अर्द सैनिक बल है जिसका हेड़क्वाटर नई दिल्ली में नहीं है बलकि शीलोंग में है असम राइफल्स के महानिदेशक हैं प्रदीप चंदरन नायर चले अगला कोशन है रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा 23 मार्च 2022 को सता से सता पर मार करने वाली की सूपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परिक्षन किया तो देखिए हाली में DRDO ने 23 मार्च को ब्रहमोस मिसाइल का सफल परिक्षन किया ब्रहमोस मिसाइल जो है ये सता से सता पर मार करने वाली भारत की सूपरसोनिक क्रूज मिसाइल है इसका परिक्षन किया गया अन्दमान और निकोबार में भारत में ब्रहमोस मिसाइल का निर्मान ब्रहमोस एरोएस्पेस लिमिटेड द्वारा किया जाता है वैसे इसे विक भारत वैसे मिसाइल किसी भी देश को नहीं बेचता है, भारत ने पहली बार किसी देश को मिसाइल बेचने के लिए एक समझोता किया है, कौन सी मिसाइल है यह ब्रहमोस मिसाइल है, किस देश को बेचेगा फिलिपिन्स को, तो फिलिपिन्स की सरकार ने हाली में 375 मिलियान ड दिल्ली में है चेर्मेन है जी सतीस रेड़ी डी आडियो का मोट्व है बलस्य मुलम विग्यानम अगला खुशन है भारते मुलकी कौन सी कंपनी फिफा विशो कप 2022 के लिए अधिकारिक स्पॉंसर बना है तो देखे इस बार का फिफा विशो कप कतर में अयोजित किया पिछली बार 2018 में रूस में इसका आयोजिन किया गया था और 2022 में नौमबर दिसंबर में इसका आयोजिन कतर में किया जाएगा तो फिफा विशो कप 2022 के लिए अधिकारिक स्पॉंसर बना है भारते कंपनी बाइजू जो की लर्निंग प्लेटफॉर्म है और इस तरह से बा देवान एटेक और डिजिटल लर्निंग कंपनी है इसके अस्थापना 2011 में की गई थी मुख्याले बैंगलूरू में है इसके संस्थापक हैं बाइजू रविंद्रम और दिभ्या गोकुलनात वर्तबान में बाइजू के CEO हैं बाइजू रविंद्रम नेक्स्ट केशो पसाद मौरे और ब्रजेस पाठक किस अराज्य के उप मुख्यमंत्री बनाए गये हैं तो ये दोनों उत्तर परदेश के उप मुख्यमंत्री बनाए गये हैं उप्शन D, हराइट अंसर, ठीक है, और उत्तर परदेश के लगतार दूसरी बार मुख्य मंत्री बने है, योगी अदित्यनाथ, पांच अराजों में विधान सावा चुना हुए है, किस अराजे में कौन मुख्य मंत्री बने है, याद रहिए, उत्तराखंड के मुख्य मंत् उत्तर परदेश की बात करें, तो उत्तर परदेश ने ग्यारह हुई जुनिया राशी पुरू सौकी चेंपेंशिप 2021 का खिताब जीता था, लोग परिवहन में रोपवे का इस्तमाल करने वाला पहला भारतिये शहर बना है वरांड़सी, पेपरलेस बजट पेश करने वाल ये भारत का पहला राज्य है, स्वक्षे सर्वेक्षन 2021 में सर्वस्रेश्ट गंगा शहर का प्रोसकार दिया गया वरांड़सी को, उत्तर परदेश द्वारा 2022 तक भारती कुष्टी को गोध लिया गया है, भारत का पहला Green Hydrogen Centre मतुरा में अस्थापित किया जा रहा है, उत् अब उत्तर परदेश का मेप देखिए, ये भारत के आठ राज्य और एक के अंदर सासित परदेश से अपनी सीमा शेयर करता है, राज्यों में बिहार, जारखंड, चतिसगड, मदेपरदेश, राजास्थान, हर्याना, हिमाचल परदेश और उत्राखंड के अंदर सासित दिल्ली से और कंट्री में नेपाल से अपनी सीमा शेयर करता है, उत्तर परदेश का गठन हुआ था 24 जनवरी 1950 को, जीलों की संख्या 75 है, भारत में सबसे अधिक जीले यूपी में ही है, राजधानी लखनव, सीम बने है, योगी अधित्यनात, राज्ये पाल है, अनंदी बेन पटेल, मुख्य नाइदिस हैं, राजेस बिंदल, ये इलाबाद हाई कोट के चीफ जस्टिस हैं, उत्तर परदेश में लोक सभा सीट के संख्या 80, राजे सभा सीट 31, विधान सभा सीट के संख्या 403 है, विधान परिशद भी है, इसके सीट के संख्या 100 है, भारत में सबसे अधिक निरवाचन सीट के संख्या उत्तर परदेश में हैं, ठीक है, और ध्यान रखिए, भारत के वरतमान में 6 राजों में विधान परिशद है, एक हो गया उत्तर परदेश, इसके लाबाद 5 हैं, बिहार, महराष्ट्र, करनाटक, आंधर परदेश और तेलंगाना उत्तर परदेश का राज के पशु बारा सिंगा है, राज के पक्षी सारस, राज के पेड़, अशोक, राज के फूल पलाश, राज के फल आम, राज के मिठाई, जलेबी, राज के फूल जो पलाश है, ये जहारखन का भी राज के फूल है, रास लिला, जूला, कजरी, तथा जैता उत्तर प्रदेश के प्रमुक फोकडान से दुधुवा नेशनल पार्क अमानगड टाइगर रिजवर पिली भीत टाइगर रिजव सारे यूपी में हैं चंदर परभा वन्यजीव अभेरन यानि वाइल लाफ सेंचूरी हस्तिनापूर वाइल लाफ सेंचूरी र विशो बैंक ने किस लुप्त पराय जानवर के सारेक्षन के लिए पहली बार वन्यजीव सारेक्षन बॉन्ड जारी किया है तो देखिए हाली में वर्ल बैंक ने ब्लैक राइनो जोकी एक लुप्त पराय जानवर है इसके सारेक्षन के लिए पहली बार वन्यजीव सारेक की अबादी को बचाने और बढ़ाने में मदद करेगा विश्व बैंक की बात करें तो इसको शुरुवात में International Bank for Reconstruction and Development के नाम से जाना जाता था विश्व बैंक की अस्थापना जुलाई अगला कोश्चन है Central Banking Awards 2024 में Governor of the Year का प्रोषकार किस ने जीता तो देखिए Governor of the Year का प्रोषकार दिया गया है मारियो मार्सिल को ओप्शन भी हराइटें सर ये Central Bank of Chile के गौर्णर है शक्तिक अंदास ये भारत के Central Bank of India के गौर्णर है जो ओप्शन C नंबर पे हैं जेरोम पाविल ये अमेरिका का Central Bank है Federal Reserve उसके गौर्णर है अजीत निवाड गब्राल ये सिलंका के Central Bank के गौर्णर है विशाय में AIM Tech पार्ठे करम लौंच करने के लिए IIT मदरास ने किसके साथ भागीदारी की हैं तो देखें इंपोर्टेंट कोशन बनेगा और द्योगिक Artificial Intelligence विशाय में AIM Tech पार्ठे करम लौंच करने के लिए IIT मदरास ने Tata Consultancy Services के साथ समझोता किया है Option D ये 18 महा का करेकरम होगा जो की वर्चुली तरीके से आयोजित किया जाएगा यानि जो भी कच्छाएं ली जाएंगी सभी ऑनलाइन मद्यम से लाइव कच्छाएं ली जाएंगी IIT मदरास के अस्थपना 1969 में की गई थी IIT मदरास के वर्चमान में चेर्मेन है पवन कुमार गोयन का Tata Consultancy Services की बात करें तो इसके अस्थपना की गई थी 1 अपरेल 1968 को मुख्याले मुंबई में है वर्चमान में TCS के MD और CEO है अरजेस गोपी नाथन हाली में इन्हें दूसरे कारेकाल के लिए नियुक्त किया गया है अगले 5 साल के लिए फिर से इनकी नियुक्ती की गई है चली अगला कोशन एक अपरेल 2022 से 3 साल की युदी के लिए किसे मारूती सुजुकी इंडिया का प्रबंद निदेशक और मुख्य करेकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है तो मारूती सुजुकी इंडिया के ने MD और CEO बने हैं ही साशी टेकूची जो की जपान के रहने वाले हैं इन्हें के नीची आयू कावा के अस्थान पर नियुक्त किया गया है तो option A सही उत्तर है मारूती सुजुकी इंडिया के अस्थापने की गई थी October 1982 में यहाँ पे बहुसाइज लोग confused हो सकते हैं दोस्तों Wikipedia पे आप सभी को इसकी अस्थापना देखनों के मिलेगा 1981 लेकिन यह रॉंग है 1981 में सिर्फ मारूती के अस्थापने की गई थी मारूती जुकी भारतिय कमपनी है और सुजुकी यह जपान की आटो मोबाइल कमपनी है मारूती सुजुकी इन दोनों ने अपस में मर्च किया था 1982 में इसलिए मारूती सुजुकी की अस्थापना कब हुई October 1982 में मुख्याले ने दिल्ली में है वर्तमान में मारूती सुजुकी इन्दिया के चैर्मेन है आरसी भार्गो अब ये कोशन न्यूक्तियों से रिलेटेड था तो हाली में जो भी इंपोर्टेंट न्यूक्तियां की गई है इन्हें भी याद रखिए फ्लिप कार्ट हेल्थ प्लस के नए CEO बने है प्रशांत जावेरी यश राज फिल्म्स के नए CEO बने है अर्च्छे विधानी जेट एर्वेज के नए CEO बने है संजीव कपूर ट्वीटर के नए CEO बने है पराग अगरवाल ओयल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंद निदैशक बने है रंजीत रथ भारती बीमा और विकास प्राधी करण के नए अध्यक्ष बने है देवासी स्पांडा फानेशल एक्षन टास्क फोर्स के नए अध्यक्ष बने है कहां पर इस्थित पेपुल्स को अपरेटिव बैंक लिमिटेड का लाइसेंस अरद कर दिया है तो देखिए हाली में आर्बियाई ने कान पूर इस्थित पेपुल्स को अपरेटिव बैंक लिमिटेड का लाइसेंस अरद कर दिया है ओप्षन भी हरेट एंसर भारते रिजोर बैंक की बात करें तो इसे भारत का बैंकों का बैंक कहा जाता है ये केंद्रिय बैंक है इसके अस्थपना की गई थी एक अपरेल 1935 को मुख्याले मुंबई में है वर्तमान में RBI के गौर्णर है शक्तिक अंदास ये 25 में नंबर के गौर्णर है नेक्स्ट राश्टरपती रामनात कवीन ने हाली में किस निवी शिप को प्रेसिडंस कलर से सम्मानित किया तो आई एन उस वल सूरा को प्रेसिडंस कलर से सम्मानित किया है तो option C right answer नेक्स्ट परले मंडल निम्नमे से किस बैंक के नए परबंद निदेशक और मुख्य करेकारी अधिकारी न्यूक्त हुए हैं तो परले मंडल जो हैं ये CSB बैंक के नए M.D. और CEO बनाए गया हैं ओप्शन D है राइट एंसर CSB बैंक की बात करें तो इसके अस्थापने की गई थी 26 नवंबर 1920 को मुख्याले केरल के त्रीशूर में है CSB बैंक का टैग लाइन है support all the way नेक्स्ट 23 मार्च 2022 को भारत के कीस पुर्व मुख्या नएधिस का 81 साल की उम्र में निधन हो गया भारत के पुर्व मुख्या नएधिस थे रमेश चंद्र लाहोटी हाली में इनका 81 साल की उम्र में निधन हो गया भारत के पुर्व मुख्या नएधिस यानि ये सुप्रीम कोट के पुर्व मुख्या नएधिस थे गुलामी और ट्रांस अट्लांटिक दास ब्यपार के पीडितों के अस्मरण का अंतराष्ट्रिय दिवस यानि इंटरनेशनल डे ओफ रेमेंबरेंस ओफ दा विक्तिम्स ओफ सिलेवरी एंड दा ट्रांस अट्लांटिक सिलेव ट्रेड कब मनाये गया तो हार सल ये दिवस मना साहस की कहानियां दास्ता का प्रतिरोध और जातिवाद की खिलाफ एकता यानि रेसिस्टेंस टू सिलेवरी एंड यूनिटी एगेंस्ट रेसीज में देखिए 25 मार्च को और भी दिवस मनाये जाते हैं नजरबंद और लापता स्टाफ सदस्यों के साथ एक जूटता का अ अंतराष्ट्रिय दिवस भी 25 मार्च को ही मनाये जाता है अब देखिए मार्च माह में जितने भी इंपोर्टेंट दिवस मनाये गया हैं मेरे साथ साथ आप सभी लोग फटाफ़र्ट रिविजन करिए थीम के साथ एक मार्च को शुन्य भेद भाव दिवस मनाये जाता है अब थीम भी देख सकते हैं एक मार्च को ही विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाये जाता है तीन मार्च को विश्व वन्ने जीव दिवस चार मार्च को विश्व मोटापा दिवस आठ मार्च को अंतराष्ट्रिय महिला दिवस दस मार्च को महिला नयधीसों का अंतरा सारे 21 मार्च को मनाया जते हैं 22 मारच को विश्वा जल दिवस 23 मारच को विश्व मौसम विज्यान दिवस और 24 मारच को विश्वा टीबी दिवस मनाया जता है चलिए अगला कोशन 25 से 26 मार्च को इंडियान साइकेटरिक सोसाइटी का तिहत्रों वार्सिक राश्री समयलन का आयोजन किया गया आंदर प्रदेश के विशाखा पत्नम में और इस समयलन का विशाय था ब्रेजिंग माइंड्स कनेक्टिंग जनरेशन्स तो फ्रेंड्स यह था हमार आज का करेंट अफेर वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जगू करना अब डेली के तरफ फट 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 पिछले कलास का क्वीक रिविजन कर लिजेए पहला कोशन महेल सिंग धोनी के अस्थान पर चैन्नेई सुपर किंग्स के नए कपतान कौन बने है रविंद्र जडेजा टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज आठ हजारन बनाने वाले विश्वा के पहले खिलारी कौन बने है किस बैंक ने को ब्रांडेड क्रेडिट काड के लिए IPL टीम चैन्नेई सुपर किंग्स के साथ समझोता किया है ICICI बैंक ने भारत ने पहले बार किस वितिय वस में 400 अरब डॉलर के माल निर्यात का लक्षा हासिल किया है 2021-22 में नासा ने सौर मंडल के बाहर कितने नए ग्रहों की खोज की है 65 हाली में अभिसेख चटर जी का अंठावन साल की उम्र में निधन हो गया वे किस छेत्री सेमा के परसिद अभिनेता थे बंगाली सिनेमा के निम्नवे से किस रूसी पत्रिकार ने यूकरेन के सरणार्थियों की मदद के लिए अपना नोबिल शांति प्रोजगार निलाम करने का फैंसले किया है दमित्री मुराटो ने इन्हें 2021 में शांति के छेत्र में नोबिल प्राइज दिया गया था मारिया रेशा के साथ में किस भारतिय महिला को स्कॉटलेंड राशे एकादमी द्वारा रोयल सोसाइटी ओफ एडिन बर्क के फेलो के रूप में चुना गया है किरन मजुमदार शोग को ये भारत की फर्मसिटिकल्स कंपनी है बायो कौन उसकी संस्थापक और चेर्मेन है प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने कहाँ पर वर्च्वली रूप से बीप लोभी भारत गैलरी का उद्गाटन किया कलकत्ता में केंद्रिय जलशक्ति मंतरी गजेंदर सी सेखावत ने कहाँ पर केंद्रिय नागरिक उड्यान मंतराले ने 2025 तक भारत में कितने नए हवाई अड्डों के निर्मान का लक्ष्य रखा है 2220 24 मार्च से नागरिक उड्यान के छेतर में एशिया का सबसे बड़ा कारेक्रम विंक्स इंडिया 2022 कहाँ पर शुरू हुआ है है अनफिल्ड बैरेल्स इंडियाज ओयल एस्टोरी के लेखक कौन है रीचा मिश्रा कारबन तटस्थ खेती यानि कारबन नीट्रल फार्मिंग के तरीकों को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है केरल निम्न मैंसे किस गणितग्य को वस 2022 के लिए एबल पुरुसका से सम्मानित किया गया है अमेरिकी गणितग्य डेनिस पार्नेल सुलीवन को 24 मार्च 2022 को किस विसाई के साथ विश्वट टीबी दिवस मनाए गया इनवेस्ट टू एंड टीबी सेव लाइब्स टीबी को ही छै रोग यक्ष्मा या फिर तपेदिक कहा जाता है अब लास्ट कुईज का इसा जानिये पहला कोशन था धाका में आयोजित एशियन चेंपियन्स ट्रोफी पूरुस होकी टूनेमेंट 2021 में भारत ने कौन सा पदक जीता सहीव तर्था ओप्शन सी का से पदक दूसरा कोशन था 100% COVID-19 ठीका करन का लक्षे प्राप्त करने वाला पहला के अंदर शासित परदेश कौन बना है इसका सहीव तर्था ओप्शन सी अंडमान और निकोबार अब चलिए आज का पहला कोशन है भारत के कुल पड़ोसी देशों की संख्या कितनी है दूसरा कोशन है जन संख्या के हिसाब से विश्वा का सबसे बड़ा देश कौन सा है दोनों कोशन का अंसा नीजे कमेंट करका बताईए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक के यार